Namaskar Dosto, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 94000 sikshak bharti के बारे में। तो आपके लिए बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है दोस्तों सामने कि 94000 शिक्षकों की भर्ती होने जा रही है। ये भर्ती कहाँ पर होने जा रही है, इसकी भर्ती की जो ऑनलाइन आवेदन की तिथि है वो 15 जून से दोस्तों स्टार्ट हो जाएगी और 14 जुलाई तक चलेगी। ठीक है, मोटी मोटी बातें मैं आपके लिए बता दूंगा, उसके बाद में आगे चलेंगे इस वीडियो में मैं आपके लिए जहां पर बताऊंगा इस भर्ती के बारे में डिटेल में। ठीक है, तो 15 से जमा होंगे आपके आवेदन, मतलब 15 जून से 14 जुलाई तक आपके जो है आवेदन स्वीकार किए जाएंगे। उसके बाद में आपके 31 अगस्त के लिए आपके जो है वो पूरी भर्ती फाइनल कर दी जाएगी और आपके लिए नियुक्ति पत्र हाथ में दे दिए जाएंगे। ठीक है, तो इस भर्ती में दोस्तों सबसे बड़ा फ़ायदा होने वाला है डीएलएड और बीटीसी वालों के लिए, क्योंकि जिन्होंने डीएलएड का या फिर बीटीसी का डेढ़ वर्ष का यानी कि 18 महीने का कोर्स किया है वो भी इस भर्ती में शामिल हो सकते हैं। ठीक है, तो बहुत बड़ी भर्ती है दोस्तों। कहाँ पर होने वाली है भर्ती, और एक बात मैं आपको और बता देना चाहता हूँ कि दोस्तों इस भर्ती में जो सीटेट वाले हैं वो भी फॉर्म डाल पाएंगे, चाहे आपने जूनियर सीटेट या फिर जूनियर जूनियर या फिर प्राइमरी लेवल का, मतलब जो भी पेपर वन और पेपर टू होते हैं उनमें से किसी भी लेवल का आपने जो है वो टेट किया हो, लेकिन आप क्या है इस भर्ती में शामिल हो पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना समय गंवाए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है आपसे कि अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। और दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल पर शिक्षक भर्ती और जो भी गवर्नमेंट जॉब नोटिफिकेशंस हैं उनकी लेटेस्ट नोटिफिकेशंस लेकर आता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों, हम आ चुके हैं अपने मेन पेज पे, जहां पर आप देख सकते हैं कि प्रदेश में एनआईओएस से डीएलएड योग्यताधारी अभ्यर्थियों को भी मिलेगा मौका। जैसा कि मैंने वीडियो की शुरुआत में भी बताया था कि जिन्होंने डीएलएड का डेढ़ साल का यानी कि 18 महीने का कोर्स किया है वो भी इस भर्ती में अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो जानते हैं दोस्तों पूरी खबर क्या है। पूरी खबर के लिए मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहता हूँ। ये जो भर्ती है, मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि ये बिहार में भर्ती है, लेकिन इसका दोस्तों अभी तक जो है वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है। ठीक है, तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन इसका आज शाम तक आने की उम्मीद है। तो जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा आपके लिए पूरी जानकारी मैं दे दूंगा। तो उसके लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने के बाद में दोस्तों यहाँ पर ये क्लियर हो जाएगा कि इस भर्ती में आप केवल बिहार के रहने वाले हैं तभी अप्लाई कर सकते हैं, या फिर आप ऑल इंडिया या फिर कुछ स्टेट्स के हैं जहाँ से आप रहने वाले हैं, बिलोंग करते हैं, तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो पूरी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगी मैं आपके लिए पूरी जानकारी दे दूंगा। ठीक है, तो मोटी मोटी बातों पर यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले नज़र डाल लेते हैं। आप यहाँ देखेंगे 15 नियोजन प्रक्रिया का शेड्यूल। ठीक है, ये है नियोजन प्रक्रिया का शेड्यूल।
तो 15 जून से 14 जुलाई तक नियोजन इकाइयों में जमा होंगे आवेदन, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में ही बताया था कि आपके 15 जून से और 14 जुलाई तक जो है आपके आवेदन स्वीकार किए जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों 18 जुलाई तक मेगा सूची तैयार की जाएगी, ठीक है। 18 जुलाई तक आपकी सूची तैयार की जाएगी कि कितने फॉर्म पड़े हैं, आपका क्या है। उसके बाद में दोस्तों 21 जुलाई तक मेगा सूची का नियोजन समिति द्वारा अनुमोदन हो जाएगा फिर, ठीक है। इनका अनुमोदन होगा समिति के द्वारा 21 जुलाई तक ये काम हो जाएगा। उसके बाद में दोस्तों 23 जुलाई तक मेगा सूची का प्रकाशन हो जाएगा। उसके बाद में 24 जुलाई से 7 अगस्त तक मेगा सूची पर आपत्ति देना है। अगर आपके लिए कोई भी आपत्ति है तो आप आपत्ति दे सकते हैं। 24 जुलाई से 7 अगस्त तक का उसमें आपको टाइम रहेगा। उसके बाद में 10 अगस्त तक आपत्तियों का निराकरण होगा। 24 जुलाई से लेकर 7 अगस्त तक आप जो भी आपत्ति दर्ज कराएंगे उनका 3 दिन के अंदर, मतलब 8, 9 और 10 तारीख तक अगस्त में उनके आपत्तियों का आपका निराकरण किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद में 12 अगस्त तक मेगा सूची का अंतिम प्रकाशन होगा। 12 अगस्त तक दोस्तों आपका मेगा सूची का अंतिम प्रकाशन हो जाएगा। उसके बाद में 13 से 22 अगस्त तक जिला द्वारा पंचायत एवं प्रखंड के मेधा सूची का अनुमोदन होगा, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे 25 अगस्त से नियोजन इकाई द्वारा मेधा सूची का प्रकाशन कर दिया जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं 31 अगस्त को चयनित अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्रों की जांच और नियुक्ति पत्र देना, ठीक है। तो जैसा कि मैंने आपको वीडियो को शुरुआत में ही बताया था कि 24 मतलब 31 अगस्त के लिए आपको चयनित जो अभ्यर्थी होंगे उनको प्रमाण पत्रों की जाँच होगी और उनको नियुक्ति पत्र भी दे दिया जाएगा, ठीक है। तो ये है आपका भर्ती का पूरा शेड्यूल। अभी क्या है, इस न्यूज़पेपर को भी पढ़ लेते हैं कि इसमें क्या क्या चीज़ें बताई गई हैं, ठीक है। तो हम चलते हैं दोस्तों, यहाँ पढ़ लेते हैं। Bihar में चौरानवे हज़ार प्रारंभिक शिक्षकों की बहाली पंद्रह जून से होगी, ठीक है। चौरानवे हज़ार शिक्षकों की बहाली पंद्रह जून से होगी। राज्य सरकार ने ढाई माह में शिक्षक नियोजन प्रक्रिया पूरी करने का निर्देश संबंधित नियोजन इकाइयों को दिया है, ठीक है। पटना हाईकोर्ट के आदेश के आलोक में राष्ट्रीय मुक्त राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय शिक्षा संस्थान एन आई ओ एस का 18 महीने का डी एल एड कोर्स करने वाले अभ्यर्थियों को भी शिक्षक बनने का मौका मिलेगा, ठीक है। तो जिन्होंने दोस्तों एन आई ओ एस से 18 महीने का डी एल एड कोर्स किया है उनके लिए भी शिक्षक बनने का मौका मिलेगा, ठीक है। तो अगर आपने भी 18 महीने का एन आई ओ एस से डी एल एड का कोर्स किया है तो आपके लिए शिक्षक बनने का एक बहुत ही बड़ा मौका है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चौरानवे हज़ार वैकेंसीज़ हैं, बहुत बड़ी संख्या में ये भर्ती होने वाली है। आगे पढ़ लेते हैं दोस्तों, ये अभ्यर्थी भी अब नियोजन प्रक्रिया में आवेदन करेंगे। टीईटी या एच टी ई टी, मतलब टीईटी टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट या फिर स्टेट टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट उत्तीर्ण अभ्यर्थी आवेदन करने योग्य होंगे, ठीक है। तो आपके लिए इस भर्ती में आवेदन करने के लिए टीईटी उत्तीर्ण होना अनिवार्य है, ठीक है। अभी तक ये नहीं बताया गया है कि आपके लिए जूनियर टेट या फिर प्राइमरी लेवल का जो टेट है कौन सा टेट आपके लिए क्वालिफाई होना ज़रूरी है। तो दोस्तों आज शाम तक या फिर कल सुबह तक इसकी नोटिफिकेशन भी आ जाएगी। तो जैसे ही नोटिफिकेशन आएगी मैं आपके लिए पूरी प्रक्रिया समझा दूंगा, ठीक है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। आगे पढ़ लेते हैं दोस्तों, यहाँ पे हम शिक्षा विभाग के प्रवक्ता अमित कुमार ने बताया कि शिक्षकों की कमी बहाली के लिए एक माह का आवेदन का समय अभ्यर्थियों को दिया गया है, ठीक है। ये है पूरी न्यूज़। यहाँ पर दोस्तों आप एक चीज़ और पे गौर करेंगे, यहाँ पर ध्यान देना आप कि ढाई माह में पूरी कर ली जाएगी शिक्षक नियोजन प्रक्रिया। उसके बाद में इकतीस अगस्त को चयनित अभ्यर्थियों को मिलेगा नियुक्ति पत्र, ठीक है। तो ये जो भर्ती की पूरी प्रक्रिया है दोस्तों, ये केवल ढाई महीने में पूरी कर ली जाएगी और आपके जो चयनित अभ्यर्थी होंगे इनको इकतीस अगस्त के लिए इनके लिए नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा। तो बहुत ही अच्छी भर्ती है दोस्तों, और ये भर्ती होगी भी, क्योंकि अभी आपको पता है कि बिहार में विधानसभा के चुनाव आने वाले हैं, जिसके कारण ये भर्ती के लिए करना बहुत ही ज़्यादा जल्दी राज्य सरकार के सामने एक चुनौती है, ठीक है। तो जैसे ही दोस्तों आज या कल में इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने वाली है, इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जैसे ही आएगी मैं आपको वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी दे दूंगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि मैं अपने चैनल पर आपके लिए सी टेट टेट की जो भी एग्जाम से संबंधित आपकी स्ट्रेटजी है वो भी आपको लेकर आता रहता हूं और आपकी तैयारी भी कराई जाती है हमारे चैनल पे, और आपके लिए गवर्नमेंट जॉब के सभी नोटिफिकेशंस के अपडेट भी सबसे पहले मिलते रहते हैं। और दोस्तों सब्सक्राइब करने में कोई भी पैसा नहीं जाता है, केवल आपको फ़ायदा ही है। सब्सक्राइब जरूर कर लें चैनल के लिए और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो को आपने लाइक कर दिया होगा, वीडियो को आप शेयर भी करेंगे और आपने हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब भी कर लिया होगा। तो दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन आने के बाद कल फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।